प्रधानमंत्री मोदी 28 मई को संसद के नए भवन का उद्घाटन करेंगे। लोकसभा सचिवालय ने गुरुवार को इसकी जानकारी दी है। नए संसद भवन के उद्घाटन की तारीख आई तो Congress ने PM Modi पर तंज कसा है। Congress नेता Jairam Ramesh की ओर से PM Modi की एक तस्वीर भी ट्वीट की गई है। तो क्या कहा है Congress ने, देखते हैं ये रिपोर्ट। Congress ने नए संसद भवन को PM Modi की व्यक्तिगत महत्वाकांक्षा वाली परियोजना करार दिया है और सवाल किया है कि ऐसी इमारत की जरूरत ही क्या है जहां विपक्ष के माइक बंद कर दिए जाते हैं। Congress का यह भी कहना है कि दरअसल संसद भवन सिर्फ इमारत नहीं बल्कि बेजुबानों की जुबान है। Congress सांसद और लोकसभा में पार्टी के सचेतक Manickam Tagore ने DB Live से बात करते हुए नई संसद भवन को लेकर कई सवाल खड़े किए हैं। उन्होंने कहा,
Parliament is not only of bricks and cements and steel. It is about the voices of people who are voiceless also. Mm, It's not about chairs, it's not about, uh, space, it is not about the facilities. It is about the right of the opposition members to speak. When the mics of opposition members are switched off, what is going to be the biggest thing in the new parliament? Will the mics be on in the new parliament? That's the question we have to ask. Hope that the Prime Minister realizes that Parliament is the temple of democracy, means we should allow the opposition also to speak and their mics should also be on. Thank you.
Congress महासचिव Jairam Ramesh ने नए संसद भवन में चल रहे कार्यों की समीक्षा करते हुए प्रधानमंत्री की एक तस्वीर साझा करते हुए ट्वीट किया। 28 मई को उद्घाटन किए जाने वाले नए संसद भवन के एकमात्र वास्तुकार, डिजाइनर और श्रमिक, तस्वीर सब कुछ बयां करती है, व्यक्तिगत महत्वाकांक्षा वाली परियोजना। PM Modi नए संसद भवन का 28 मई को उद्घाटन करेंगे। 10 दिसंबर 2020 को PM Modi ने नए संसद भवन का शिलान्यास किया था। नए संसद भवन के अंतर्गत लोकसभा में 888 सदस्यों और राज्यसभा में तीन सौ चौरासी सदस्यों की बैठने की व्यवस्था की गई है। संसद के वर्तमान भवन में लोकसभा में 550 जबकि राज्यसभा में 250 माननीय सदस्यों की बैठने की व्यवस्था है। संसद की नई इमारत का निर्माण 2 साल पहले शुरू हुआ था। सेंट्रल विस्टा राष्ट्रपति भवन से इंडिया गेट तक 3 किलोमीटर की सड़क का नवीनीकरण, एक सामान्य केंद्रीय सचिवालय का निर्माण, प्रधानमंत्री का एक नया कार्यालय और आवास और एक नया उपराष्ट्रपति एन्क्लेव भी केंद्रीय लोक निर्माण विभाग की ओर से पूरा किया जा रहा है। सेंट्रल विस्टा अपनी शुरुआत से ही विवादों में रहा है। DB Live की रिपोर्ट।